अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. आज हम देखेंगे khattealoo की रेसिपी, जिसे कि tezaloo या lalbatate भी कहा जाता है। रमज़ान में अक्सर इस डिश को बनाया जाता है। तो चलिए देखते हैं इस डिश को बनाने के लिए हमें क्या-क्या Ingredients चाहिए। यहाँ हमने लिए हैं Boiled किए हुए आलू पाँच मीडियम साइज़ के, जिसे Boiled करके हमने छील कर बड़े टुकड़ों में काट लिया है। इसी के साथ हमने ली है पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, जिसे हमने क्रश करके लिया हुआ है। डेढ़ टेबलस्पून भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। पाव टीस्पून हमने ली है राई और पाव कप बारीक कटी हुई हरी धनिया, दस से बारह करी पत्ता लिया है हमने और Imli का पानी लिया है तकरीबन आधा cup. जितना आप खट्टा खाना पसंद करते हैं उतना Imli का पानी इस्तेमाल करें। बस Imli को हमने पानी में भिगोकर उसका पानी निकाल लिया है और उसी के साथ हल्दी पाउडर। अब इसे पका लेते हैं। एक पैन में तीन tbsp तेल गरम कर लें। अब उसमें डाल देंगे राई, साथ ही लहसुन, उसी के साथ हम डालेंगे करी पत्ता और आधा मिनट लो फ्लेम पर इसे फ्राई कर लेंगे। इसे हमें बिल्कुल भी जलने नहीं देना है। वन थर्ड टीस्पून के करीब हल्दी पाउडर डालेंगे और उसी के साथ लाल मिर्च पाउडर। फ्लेम को हमने बिल्कुल लो रखा है। लो फ्लेम पर ही हमें इसे थर्टी सेकेंड फ्राई करना है और हम फौरन उसमें Imli का पानी डाल देंगे और उसे लो फ्लेम पर पका लेंगे। मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर डालने के बाद आपको फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है, वरना मसाले जल जाएँगे। आप देख सकते हो कश्मीरी मिर्च पाउडर से इसका कलर कितना अच्छा आया है। हम इसे लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट पका लेंगे और आप देख सकते हो Oil काफ़ी सेपरेट हो गया है। अब नमक डालेंगे, मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसमें Boiled के हुए आलू शामिल करेंगे। साथ ही बारीक कटी हुई धनिया डाल देना है और फ्लेम को मीडियम करेंगे और इसे ऊपर नीचे मिक्स कर लेंगे मसाले में। बस हमें अच्छी तरह से ऊपर नीचे मिक्स कर लेना है। खट्टा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। जितने आलू आपको खट्टे चाहिए उस हिसाब से आप Imli का पानी इस्तेमाल कर लें। देखिए हमने आलू को मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। बस अब हम फ्लेम को लो करेंगे और ढककर इसे तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर पका लेंगे। अब चेक कर लेते हैं।
ये देखिए हमारे मज़ेदार खट्टे चटपटे से आलू बनकर तैयार है। अब हमें फ्लेम को ऑफ करना है और बस आखिर में हरी धनिया छिड़क देंगे और इन गर्मा गर्म khattealoo को एक डिश में निकाल के सर्व करेंगे। देखिए कितने चटपटे लग रहे हैं ये और कलर भी कितना अच्छा आया है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से आलूओं में कलर बहुत ही अच्छा आता है। आप भी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ही इस्तेमाल करें और ये ज़्यादा तीखी भी नहीं होती है। देखिए मज़ेदार हमारे khattealoo बनकर तैयार है। हमने इसे एक डिश में निकालकर सर्व किया है। रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमारे Channel को SUBSCRIBE करना ना भूलें। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।